जय माँ काली मित्रों, आपका हमारे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय महालक्ष्मी साधना से संबंधित है। आप सभी जानते हैं कि माँ लक्ष्मी के व्रत आरंभ होने वाले हैं। तो इस साल जो व्रत आरंभ होने वाले हैं वो 22 सितंबर शुक्रवार के दिन शुरू होने वाले हैं और जो शुक्रवार का दिन होता है वो माँ लक्ष्मी का दिन होता है। तो 22 सितंबर से ये व्रत शुरू होंगे और 16 दिन के ये व्रत रखे जाते हैं। तो इन व्रत का जो समापन है वो 6 अक्टूबर को होगा और 6 अक्टूबर को भी शुक्रवार का दिन ही पड़ रहा है, जो कि अपने आप में बहुत ही शुभ है। देखिए, इस व्रत को कौन कर सकता है? इस व्रत को हर कोई कर सकता है, सभी व्यक्ति इस व्रत को कर सकते हैं, लेकिन कौन नहीं कर सकते? इस व्रत को गर्भवती स्त्रियां ना करें, जो रोगी हैं वो ना करें, वृद्ध व्यक्ति ना करें और जो छोटी आयु के बच्चे हैं वो ना करें। छोटी आयु के जो बच्चे हैं उनको इसलिए बोला गया है क्योंकि वो छोटे होते हैं और उन्हें शुद्धता अशुद्धता का ज्ञान नहीं होता, क्योंकि महालक्ष्मी की पूजा में जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है वो शुद्धता होती है, क्योंकि भगवती सात्विक रूप से, पूर्ण सात्विक रूप से देवी हैं और भगवती जो हैं जल से प्रकट हुई हैं, तो इस कारण से वो कमल के पुष्प पर विराजमान हैं और उनके जो हैं वस्त्र पर और जो अंग होते हैं उन पर जल के छींटे हमेशा पड़े रहते हैं। तो बहुत ही सात्विक और शुद्ध देवी है माँ लक्ष्मी, तो इसलिए हमें भी ये व्रत पूरी शुद्धता के साथ करना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण बात, इस व्रत को करने से क्या होता है? सबसे पहले हम इसके व्रत के प्रभाव के बारे में ही बात करते हैं। इस व्रत को करने से, क्योंकि माँ लक्ष्मी का व्रत है तो आपको लगता है केवल हमें इसमें धन की प्राप्ति होती होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। इस व्रत को करने से धन की प्राप्ति तो होती ही है, दरिद्रता का नाश तो होता ही है, साथ साथ इस व्रत को करने से आपके घर में अगर कलह कलेश रहता है तो उसका भी नाश होता है। अगर आपके घर में धन नहीं रुकता तो आपके घर में धन भी रुकता है। आपके घर संतान नहीं है तो संतान की प्राप्ति होती है, पुत्र नहीं है तो पुत्र प्राप्ति होती है, और साथ ही भगवान नारायण की कृपा आपको प्राप्त होती है, माँ लक्ष्मी की कृपा आपको प्राप्त होती है, भगवान श्री कृष्ण की कृपा आपको प्राप्त होती है। तो इतना चमत्कारी ये सोलह दिन का अनुष्ठान होता है। तो ये अनुष्ठान सभी व्यक्तियों को करना चाहिए, खास तौर से जो दरिद्र हैं, परेशान हैं और जिनको कोई भी परेशानी उनका पीछा नहीं छोड़ रही है, तो ऐसे व्यक्तियों को ये व्रत करना चाहिए। अब सबसे महत्वपूर्ण बात कि इस व्रत की क्या विधि है, किस विधि से हम इस व्रत को कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले तो हमें क्या करना है, सुबह नहा धो करके जितना जल्दी हो सके हमें उठना चाहिए, स्नान करना चाहिए और हो सके तो हमें पीले या लाल वस्त्र जिस दिन हम व्रत आरंभ करेंगे उस दिन धारण करने चाहिए।
उसके बाद में हमें एक चौकी लेनी है, बाजोट लेनी है। उसके ऊपर या तो हम सफ़ेद कपड़ा बिछा सकते हैं या लाल कपड़ा हम बिछा सकते हैं। और सबसे पहले आपको उस चौकी को गंगा जल से शुद्ध कर लेना है, उसके बाद वस्त्र बिछाना है और उसके बाद में आपको जो पीले चावल होते हैं, पीले चावलों को जो है रंग लेना है, यानी जो सफ़ेद चावल हैं उनको हल्दी में रंग के पीले कर लेने हैं और उन पीले चावलों का प्रयोग माँ लक्ष्मी की पूजा में करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको थोड़े चावल लेने हैं और थोड़े चावल से आप चाहें तो अष्टकमल भी बना सकते हैं या एक चावल की ढेरी लगा सकते हैं। और उस चावल की ढेरी पर आपको महालक्ष्मी का चित्र विराजित करना है और अगर आपके पास कोई भी किसी भी प्रकार की मूर्ति है, प्रतिमा है तो उसको स्थापन करना है। और उसके बाद ये करने के बाद में आप माँ लक्ष्मी को गंगा जल से शुद्ध करें और भगवती को जो है कुमकुम चंदन का तिलक करें। उसके बाद में आपको कलश स्थापना करनी है। कलश स्थापना करने से पहले भी आपको थोड़े चावल रखने हैं और वही चावल के ऊपर आपको कलश बिठाना है। कलश बिठाने के बाद में आपको क्या करना है, कलश के अंदर आपको गंगा जल डालना है, फिर सामान्य जल डालना है, उसके बाद में सुपारी, लौंग और एक सिक्का जरूर डालें और साथ ही आप आम या अशोक के पत्तों से उस कलश को सजा सकते हैं। कलश के ऊपर एक चावल की कटोरी रखें और उसके ऊपर एक नारियल बिठाएं। नारियल पे चुनरी या फिर कलावा अवश्य लपेटें। उसके बाद में ये करने के बाद में आपको नारियल का पूजन करना है। नारियल का पूजन आप अक्षत के द्वारा, रोली के तिलक के द्वारा और फूल अर्पण करके आप उसका पूजन कर सकते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको गणेश जी की स्थापना करनी है, क्योंकि माँ लक्ष्मी के साथ में गणेश जी की पूजा अवश्य होती है। और कोशिश ये करें, अगर आपको गज लक्ष्मी का आपको फोटो मिल जाता है तो सर्वोत्तम है, जिसमें माँ लक्ष्मी के दोनों तरफ हाथी खड़े होते हैं, उनको गज लक्ष्मी बोला जाता है। और अगर वो नहीं है तो आप सामान्य माँ लक्ष्मी की प्रतिमा या फोटो बिठा सकते हैं। साथ में गणेश जी की स्थापना करें। गणेश जी की स्थापना करने के बाद में आप उनको पुष्प अर्पण करें, तिलक अर्पण करें, चावल अर्पण करें, कलावा, फल, सुपारी आदि अर्पित करें और इस प्रकार से गणेश जी की पूजा करें। उसके बाद में आपको क्या करना है, माँ लक्ष्मी के लिए सबसे जो जरूरी होता है वो देसी घी का दीपक होता है। तो गाय के घी का दीपक अगर आपको मिल जाता है तो गाय के घी का दीपक प्रज्वलित करें, और अगर गाय का घी का नहीं है तो सामान्य घी का, और अगर वो भी नहीं है तो आप तिल के तेल का दीपक भी माँ लक्ष्मी के लिए प्रज्वलित कर सकते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको माँ लक्ष्मी को चुनरी अर्पित करनी है, साथ ही माँ लक्ष्मी को तिलक करना है, पुष्प अर्पित करने हैं और साथ में इत्र भी लगाना है। तो माँ लक्ष्मी को इत्र अवश्य लगाएं।
इत्र लगाने के बाद में माँ को आपको क्या अर्पित करना है? माँ को आपको मेवे अर्पित करने हैं, ड्राई फ्रूट यानी कोई भी मेवा अर्पित कर सकते हैं। माँ को मखाने अति प्रिय हैं तो मखाने भी आप उनको अर्पित कर सकते हैं। साथ ही कोई भी मौसम का फल जो आपके पास उपलब्ध हो आप वो अर्पित करें। माँ को एक पान के पत्ते के ऊपर आपको पाँच बताशे रखने हैं, एक लौंग का जोड़ा रखना है, सुपारी रखनी है और दो इलायची, ये रख करके माँ को आपको अर्पित करना है भोग स्वरूप। उसके बाद में आपको जैसे हमने बताया है दीपक जलाना है और माँ की सेवा में बहुत ही सुगंधित धूप बत्ती आपको जलानी है, क्योंकि माँ का जो वातावरण है वो बहुत ही सुगंधित होना चाहिए। साथ ही माँ को आपको इत्र भी लगाना है, क्योंकि माँ लक्ष्मी को अति प्रिय होता है इत्र सेवा, तो वो इत्र भी माँ को आप लगाएँ। उसके बाद में जब आप दीपक प्रज्वलित कर लेंगे और धूपबत्ती भी जला लेंगे, उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको संकल्प करना है कि मैं आज से माँ लक्ष्मी के सोलह व्रत का संकल्प करती हूँ। उसमें आप अपना नाम, अपने पिता या पति का नाम, अपना गोत्र, अपना एड्रेस जिस पे आप रहते हो वो सभी बोल करके अपने इष्ट देव का ध्यान करके, गुरु का ध्यान करके संकल्प लेना है। और संकल्प लेने के बाद में उस हाथ में पुष्प, अक्षत और जल लेकर के संकल्प लेना है और उस संकल्प को आपको भूमि पे छोड़ देना है। इस प्रकार से आपको अपने व्रत की शुरुआत करनी है। और सबसे महत्वपूर्ण बात जो महत्वपूर्ण है वो है सोलह तार का धागा। इस व्रत में सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है सोलह तार का धागा, यानी आप या तो रोली भी सॉरी मोली ले सकते हैं, यानी जो कलावा आता है आपने देखा होगा उसमें छोटे-छोटे धागों के तार होते हैं, तो वो तार आपको गिन करके आपको सोलह तार का एक धागा बनाना है और उस धागे में आपको सोलह गांठें लगानी है। और उसके लिए आप मोली भी ले सकते हैं, यानी कलावा भी ले सकते हैं, या कच्चे सूत का धागा भी ले सकते हैं। तो सोलह तार का आप धागा बनाएं और इतना बड़ा बनाएं कि जिससे कि वो आपकी या तो कलाई में बंध जाए, और कलाई में नहीं बांध सकते तो गले में आप धारण कर सके। और वो बना करके सोलह तार का धागा लेकर के उसमें आपको सोलह गांठें लगानी है और गांठें लगाने के बाद में आपको उस धागे का पूजन करना है। और उस धागे का पूजन करने के लिए आपको उस पर की प्रत्येक गांठ पर तिलक करना है रोली से। और जब आप गांठें लगाएं तो माँ लक्ष्मी के किसी भी मंत्र का आप जाप करें। आप माँ के बीज मंत्र श्रीम का भी जाप कर सकते हैं। श्रीम श्रीम बोल करके प्रत्येक गांठ आपको लगानी है और फिर प्रत्येक गांठ पे रोली का तिलक करना है, चावल चढ़ाने हैं, धूप और दीप उस धागे को दिखानी है। तो इस प्रकार से धागे का पूजन करना है। और पूजन करने के बाद में जो पुरुष होते हैं वो अपने सीधे हाथ में या फिर गले में धारण करें, और अगर स्त्री है तो अपने उल्टे हाथ में या गले में धारण करें। तो ये धागा जो है आपको सोलह दिनों तक धारण करना है। इस प्रकार से आपके व्रत की शुरुआत हो जाएगी। अब बात आती है कि व्रत में क्या खाएं क्या ना खाएं।
इस व्रत में आपको एक समय भोजन करना होता है। वैसे तो ये व्रत जो है बिना नमक के रखे जाते हैं, लेकिन आज के समय में लोगों की शारीरिक परिस्थिति ऐसी है कि वो बिना नमक के व्रत नहीं कर सकते। तो ऐसी परिस्थिति में सबसे पहले जो नियम है वो ये है कि बिना नमक का करें। दूसरा नियम ये है कि इस व्रत को फलाहार किया जाता है। फलाहार में आप जो है फल, दूध, कुट्टू, साबूदाना और उनकी पूड़ियाँ, पकौड़े आदि का सेवन कर सकते हैं। अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो आप जो ये व्रत है एक समय भोजन पर रख सकते हैं। जो एक समय आप भोजन करेंगे अब वो बिना लहसुन प्याज वाला होना चाहिए, इस बात का आप महत्वपूर्ण ध्यान रखें। और अगर आप ऐसा भी नहीं कर सकते कि आप एक समय भोजन पर नहीं रख सकते तो एक समय फलाहार कर सकते हैं और एक समय सामान्य भोजन कर सकते हैं बिना लहसुन प्याज वाला। तो इस तरह से ये आपके आहार की दिनचर्या रहेगी। या जो बच्चे साधना करना चाहते हैं, केवल साधना करना चाहते हैं, तो वो बिना लहसुन प्याज का भोजन करके भी इन सोलह दिनों में साधना कर सकते हैं, क्योंकि अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण और चमत्कारिक दिन होते हैं। तो आप केवल भोजन यानी बिना लहसुन प्याज का भोजन करके भी अपनी साधना को चला करके इन जो ये व्रत होते हैं इनका कुछ ना कुछ पुण्य आप प्राप्त कर सकते हैं। इस व्रत में जो सबसे महत्वपूर्ण नियम है वो नियम है ब्रह्मचर्य पालन का। आपको 16 दिनों तक ब्रह्मचर्य का पालन करना है, मांस का सेवन नहीं करना है, शराब नहीं पीनी है, लहसुन प्याज का सेवन आपको नहीं करना है। और कोशिश ये करें कि इस व्रत में हल्के मिर्च मसालों का प्रयोग करें, सेंधा नमक का प्रयोग करें, क्योंकि महालक्ष्मी के जो भी व्रत किए जाते हैं उनमें सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है कि उसमें सात्विकता सबसे ज़्यादा होनी चाहिए। और जो ज़्यादा मिर्च मसाले के भोजन होते हैं वो आपकी जो है तामसिकता को बढ़ाते हैं। तो इसलिए हल्के मिर्च मसालों का भोजन करें, साथ में शुद्धता का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। दोनों समय आपको पूजन करना है, माँ लक्ष्मी की दोनों समय आरती करनी है और दोनों समय आपको स्नान करने के बाद ही आरती करनी है, क्योंकि माँ को जो है शुद्धता अति प्रिय है। ये नहीं कि आपने सुबह स्नान कर लिया तो उसी स्नान से आप शाम को भी पूजा कर लेंगे, ऐसा नहीं करना है। तो दोनों समय आपको नहा करके, शुद्ध होकर के, शुद्ध वस्त्र पहन करके माँ लक्ष्मी की पूजा करनी है। साथ ही जो आप साधना कर रहे हैं, साधना करना चाहते हैं, साधना के लिए हम अपने बच्चों को जो है अलग से मंत्र देंगे माँ लक्ष्मी का, लेकिन जो हमारे सब्सक्राइबर हैं वो साधना के रूप में कनक धारा स्तोत्र की साधना कर सकते हैं या श्री सूक्त के स्तोत्र के पाठ कर सकते हैं, यानी श्री सूक्त स्तोत्र के पाठ कर सकते हैं। और आपको प्रत्येक दिन सोलह सोलह पाठ करने हैं, यानी अगर कनक धारा स्तोत्र के करना चाहते हैं तो प्रतिदिन आपको सोलह पाठ करने हैं और श्री सूक्त के करना चाहते हैं तो सोलह प्रतिदिन करने हैं। तो इस प्रकार से 16 दिन तक 16 पाठ रोज आपको करने हैं और इसके व्रत की क्या उद्यापन विधि रहेगी वो हम अपनी अगली वीडियो में बताएंगे, नहीं तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे, आप पे अपना पूर्ण आशीर्वाद बना के रखे। आपसे फिर मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।